Hey guys, welcome to the love and light 369 tarot. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे गाइस और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। सो गाइस देख लेते हैं कि आ, अगले 24 घंटों में आपके पार्टनर कैसा फील करेंगे आपको लेकर के, क्या कुछ वो सोचेंगे, क्या कुछ उनके दिमाग में चलेगा, तो वो हम जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है, कि नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स क्या कुछ एनर्जी रहने वाली है उनकी। ओके, सो अभी आ, आ, कुछ एनर्जीज निकालूंगी पहले, जैसे कि आपके पार्टनर की, और फिर आपके लिए फीलिंग और आपकी एनर्जी, और फिर हम देखेंगे कि नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स कैसी एनर्जी उनकी रहने वाली है, ठीक है। सो लेट्स सी, देखते हैं क्या आता है रीडिंग में। सो देखते हैं, सबसे पहले मैं देखूंगी आपके पार्टनर की एनर्जी क्या है अभी राइट नाउ, ठीक है। सो उनकी एनर्जी क्या है वो हम देख लेते हैं। लेट्स सी उनकी एनर्जी, कम्युनिटी आपके बारे में कैसा फील कर रहे हैं। Sixth chakra, archangel Metatron and आपकी energy, door to personal healing and happiness. Bottom the deck से कार्ड आया है ब्रोकन हार्ट का। ओके, सो आपके पार्टनर की एनर्जी अभी कुछ ऐसी है कि आ, <clears throat> देखो, सबसे पहली बात तो अपने करियर पे फोकस्ड है, ठीक है। दूसरा आ, हो सकता है कि आप दोनों के बीच में third party इश्यूज हों, ठीक है। तीसरा ये हो सकता है कि शायद आपके पार्टनर कुछ ऐसे हैं कि इनको ना कास्ट, रिलीजन और you know आपके पार्टनर कुछ ऐसे हैं जिनको सोसाइटी की बड़ी परवाह रहती है, लोग क्या बोलेंगे, लोग क्या कहेंगे, लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, अगर मैं ऐसा करूँगा तो लोग कैसा रिएक्ट करेंगे, ठीक है, घर वाले कैसा रिएक्ट करेंगे, मतलब कि दूसरों के बारे में पहले सोचते हैं कि वो मेरे बारे में कैसा सोचेंगे, ठीक है। ऐसा ये कई बार पता है क्या करते होंगे, अपनी खुशियों से भी कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते होंगे कि लोग इनको कुछ गलत ना बोले या फिर लोग इनको गलत ना समझे या फिर इनके घर वाले इनको गलत ना समझे, इस वजह से अपनी खुशियों से भी ना कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते होंगे, ठीक है। ऐसा मुझे लग रहा है। और अभी भी इनकी वैसी कुछ सोच मुझे दिख रही है और यस, तो इनकी कुछ ऐसी एनर्जी है यहाँ पर, ठीक है। आपको लेकर के इनको कोई ना कोई क्लियरिटी मिली है गाइस, ठीक है। हो सकता है कुछ इनके दिमाग में गलत थॉट्स हो आपको लेकर के या कुछ भी, बट हाल फिलहाल ना आपको लेकर के कुछ क्लियरिटी इनको मिली है, ठीक है। और यस, आपके लिए ना पॉजिटिव सोच रहे हैं अभी, ठीक है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिख रहा है। कोई भी ऐसी बात जिसको लेकर के ये कंफ्यूज थे या फिर इनको डाउट था, ठीक है, तो उस चीज़ में इनको क्लियरिटी मिली है, ठीक है। एंड आपकी अगर मैं एनर्जी की बात करूँ तो भाई आप अपनी हीलिंग में लगे हुए हो और ख़ुद को खुश रखने की कोशिश कर रहे हो, ऐसे ऐसे काम कर रहे हो जहाँ पर आपको खुशी मिलती है, ठीक है। खुद को खुश रखने की तरीके ढूंढ रहे हो या फिर खुद को खुश रखने की कोशिश कर रहे हो ताकि आप खुद को हील कर सको। तो कुछ लोग जो है यू नो नेचर के साथ जुड़ने की कोशिश करें ताकि आ, खुद को हील कर सके, ठीक है। ये जो भी एनर्जी रही है ना, ये दिल जितना भी टूटा है ना, इसको हील करने की कोशिश करें, दर्द को भूलने की कोशिश कर रहे हो, ऐसा मुझे यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। Number seven, number four, number forty, number thirty four और नंबर नंबर सेवन दो बार है यहाँ पर, ठीक है। So double seven, triple seven आपके लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, ठीक है। नंबर फोर्टीन आपके लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। लेट्स सी गाइस, देखते हैं कि नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स क्या कुछ फील करने वाले हैं आपके पार्टनर, क्या कुछ सोचने वाले हैं, वो हम यहाँ से देखेंगे, ठीक है। तो देखते हैं अगले चौबीस घंटे कैसे जाएंगे। Okay, let's see. The Lovers and the Moon. Okay, the Moon and the Lovers, Death and Justice. Okay, Five of Cups and Knight of Pentacles. All right, bottom the deck से देख लेते हैं टेम्परेंस। ओके, सबसे पहले तो साइन बता देती हूँ मैं कि यहाँ पर जो जो साइन है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर साइन है जेमिनाई, मिथुन राशि बहुत स्ट्रांग है, पाइसेस मीन राशि, स्कॉर्पियो वृश्चिक राशि, लिब्रा तुला राशि बहुत स्ट्रांग है, और स्कॉर् स्कॉर्पियो तो है ही यहाँ पर, कर्क राशि भी है यहाँ पर, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न भी है, ठीक है, वृषभ कन्या और मकर राशि भी है यहाँ पर, ठीक है, सैजिटेरियस धनु राशि भी है यहाँ पर, ठीक है। ओके, जैसे कि मैंने यहाँ पर बोला कि इनको कोई ना कोई क्लियरिटी मिली है आपको लेकर के, ठीक है। तो अगले चौबीस घंटे कुछ ऐसे होने वाले हैं, हो सकता है कि ये इन्होंने किसी की बात में आए हों, ठीक है, हो सकता है आपके खिलाफ इनको किसी ने भड़काया हो या फिर कुछ गलत बोला हो, या फिर मदर मदर इश्यूज हो सकते हैं, हो सकता है इनकी मदर आपके खिलाफ इनको कुछ गलत बोलती है, क्योंकि आपकी मदर जो है आपको नहीं पसंद करती, इनकी मदर जो है आपको पसंद नहीं करती, इस वजह से आपके खिलाफ इनको कुछ बोलती है, या फिर कोई फीमेल फिगर है जो कि इनको आपके खिलाफ गलत गलत बोलती है, ठीक है, ऐसा मुझे यहाँ पर लग रहा है। तो यहाँ पर मैंने बोला ना कि किसी चीज़ की क्लियरिटी इनको मिली है। सो I feel कि अगर कोई third party इश्यूज़ रहे हैं, कोई थर्ड पर्सन रहा है आपके RELASTIONSHIP के बीच में, सो I feel कि अगले 24 घंटों में ना जो भी बातें छुपी हुई थी ना वो आपके पार्टनर के सामने आ जाएंगी, ठीक है। एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन मुझे यहाँ पर दिख रहा है with the death card. So next 24 hours में जो भी बातें छुपी हुई थी, जो भी चीज़ें हिडन थी, जो भी आपके पार्टनर के सामने नहीं थी, वो नेक्स्ट 24 आवर्स में बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। कुछ क्लियरिटी इनको मिल गई है, कुछ मिलना बाकी है जो कि नेक्स्ट 24 आवर्स में बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और आपके पार्टनर को कुछ ऐसा फील होने वाला है, देखो आपके लिए बहुत ज़्यादा प्यार फील होने वाला है और आप कितने लॉयल रहे हो इस RELASTIONSHIP में, वो चीज़ इनको कहीं ना कहीं फील होगी। और जो भी ऐसे लोग हैं, जो भी बातें छुपी थी वो इनके सामने आएंगी और इनको ऐसा फील होएगा, होगा कि ये हो सकता है आपके साथ आर्ग्यूमेंट्स भी हुए हों किसी बात को लेकर के, या फिर आप पे किसी चीज़ का ब्लेम भी लगाया गया हो, ठीक है। सो यहाँ पर ये होगा कि आपके पार्टनर ऐसा सोचेंगे कि मैंने किसी की बातों में आकर के कितना बड़ा स्टेप ले लिया कि सारी चीज़ें ख़त्म कर दी, ठीक है। मैं कितना बड़ा बेवकूफ़ था कि मैंने कितना बड़ा बेवकूफ़ था या कितनी बड़ी बेवकूफ़ थी कि मैंने किसी की बातों में आकर के बिना कुछ जाने, बिना कुछ समझे मैंने सारी चीज़ें ख़त्म कर दी। तो एक जस्टिस वाली एनर्जी होगी नेक्स्ट 24 आवर्स में कि इनको लगेगा कि नहीं, आपके साथ इन्होंने ये ठीक नहीं किया इस तरीके से, और इनको जस्टिस देना चाहिए आपको, क्योंकि इनके साथ में आप, क्योंकि आपने बिल्कुल, अ, क्योंकि इन्होंने आपके साथ बिल्कुल भी ठीक नहीं किया। दूसरों की बातों में आकर के इन्होंने इतना अच्छा सा रिश्ता था जिसको इन्होंने ख़राब कर दिया, ठीक है। सो I feel कि ये, अ, नेक्स्ट 24 आवर्स में रिग्रेट फील करेंगे और जस्टिस की एनर्जी होगी, ये शायद जस्टिस देने के बारे में सोचेंगे, क्योंकि कुछ तो चीज़ें हैं जो इनके सामने आ रही हैं और मे भी हो सकता है कि ये कुछ, अ, आपसे माफ़ी मांगने की या फिर कुछ भी ये सोचें, ठीक है। बट यहाँ पर स्टक एनर्जी है, कोई स्टेप मुझे दिख नहीं रहा यहाँ पर, ठीक है। अ, ऐसा नहीं बोलूँगी कि ये कोई स्टेप ले लेंगे नेक्स्ट 24 आवर्स में, क्योंकि मुझे यहाँ पर कोई स्टेप नहीं दिख रहा। बट हाँ, एक थॉट होगा इनके दिमाग में कि आपको जस्टिस दिया जाए, क्योंकि इन्होंने <clears throat> बिल्कुल भी ठीक नहीं किया आपके साथ। एक रिग्रेट वाली एनर्जी होगी और होगा कुछ ना कुछ इनके पास आपको देने के लिए, चाहे ये माफ़ी हो चाहे कुछ भी हो, बट हाँ ऐसा कुछ मुझे यहाँ पर दिख रहा है। बट एक्शन नहीं दिख रहा। चीज़ों को बैलेंस करने के बारे में डेफिनेटली सोचेंगे, जो भी चीज़ें ख़राब हुई हैं उन्हें बैलेंस करने के बारे में डेफिनेटली सोचेंगे। बट वही कि, अम, एक्शन नहीं ले पाएँगे, ट्वेंटी फोर आवर्स में एक्शन नहीं ले पाएँगे, बट प्लानिंग ज़रूर इनके दिमाग में कुछ ना कुछ चलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन है, बदलाव है यहाँ पर। पहले कुछ और सोचते थे आपके बारे में, अब कुछ और सोचते हैं आपके बारे में, ठीक है। दूसरों की बातों में आकर के इन्होंने आपको गलत समझा था, अब वो चीज़ें सामने आएंगी एंड then इनको रियलाइज़ होगी इनकी गलती, इनको रिग्रेट होगा और एक जस्टिस वाली एनर्जी डेफिनेटली आएगी, ठीक है। सो यस, यहाँ पर कुछ ऐसी एनर्जी है। तो नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स इनके कुछ ऐसे बीतने वाले हैं, ठीक है। लेट्स सी, और यहाँ से देख लेते हैं एक बार, यहाँ से क्या आता है। नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स कैसे रहने वाले हैं, क्या कुछ फील करने वाले हैं आपके पार्टनर। सो लेट्स सी, वो हम देख लेते हैं। Morality and inner voice, turning in and no thinkness, silence with the creator, the creator. Yes, same वैसी एनर्जी आई है यहाँ पर भी। बॉटम द डेक से देखो तो माइंड। ओके, सो यहाँ पर कुछ ऐसी एनर्जी है कि नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में ना ये कहीं ना कहीं नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में ना गाइस देखो, ये अपनी मन की सुनने वाले हैं, ठीक है। ये अपने मन की सुनने वाले हैं और जो भी लोग नेगेटिविटी फैला रहे थे ना, जो भी गलत गलत बोल रहे थे, ये उनकी नहीं सुनेंगे। ये कहीं ना कहीं अपने मन की आवाज़ को सुनेंगे, ठीक है। और कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्लानिंग डेफिनेटली ये करेंगे, ठीक है। क्योंकि आ, साइलेंस का भी कार्ड है। साइलेंस का कार्ड मुझे ये भी बताते हैं कि जो चल रहा है वो अपने मन में रखेंगे, बाहर नहीं आने देंगे। बट हाँ, बहुत कुछ है, बहुत कुछ है नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में। क्लियरिटी है, प्लानिंग है, कुछ क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। लाइक मैंने बोला ना कि कुछ ना कुछ प्लानिंग डेफिनेटली करेंगे, तो यहाँ पर भी वही है कि ये प्लानिंग करेंगे, ठीक है। अपने अंतर्मन के सुनने वाले हैं ये अगले चौबीस घंटों में, और कुछ ना कुछ तो क्लियरिटी इनको डेफिनेटली मिलेगी, जिसके बाद में इनको एक पछतावा होगा और उस पछतावे के बाद में एक टाइम पे इनके साथ ऐसा होगा कि इनको ना ऐसा फील होगा बिल्कुल ही कि इनका दिमाग ही ना काम नहीं करेगा कि क्या करूँ क्या ना करूँ। बट हाँ, फिर भी ये कहीं ना कहीं चीज़ों को संभालने की कोशिश करेंगे जो चीज़ें ख़राब हुई, बिकॉज यहाँ पर क्लियरिटी मिल रही है। कुछ ऐसी बातें रही हैं जो इनसे छुपी रही हैं, जब वो सामने आएंगी तो भाई एकदम से इंसान के सामने अगर कोई बात खुलती है तो वैसे ही उसके दिमाग में कुछ नहीं आता, ठीक है, वो क्या करे क्या ना करे उसे कुछ समझ में नहीं आता, तो वैसी एनर्जी होगी। बट हाँ, फिर भी ये इंसान जो है वही कि एक्शन नहीं दिख रहा मुझे यहाँ पर, वही ठीक है, एक्शन नहीं लेंगे, बट हाँ चीज़ों को समझने की, चीज़ों को ठीक करने की कोशिश डेफिनेटली नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद में करेंगे। इन नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में तो ये इनको सिर्फ समझेंगे ये, और नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद में कुछ एक्शन अगर ये लेंगे तो नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद में लेंगे, ठीक है। तब तक तो भाई ये आ, कुछ चीज़ों को समझेंगे, कुछ खुद को समझाएंगे और कोई प्लानिंग करेंगे, एंड देन उसके बाद एक्शन लेंगे, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पर कुछ दिख रहा है, क्योंकि नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स कुछ ऐसा होने वाला है कि इनके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें होंगी, बहुत सारी चीज़ें इनके दिमाग में क्वेश्चंस बहुत होंगे, क्यों वाले क्वेश्चंस बहुत होंगे, ऐसा क्यों, वैसा क्यों, ये क्यों, ये क्यों, मैंने ऐसा क्यों कर दिया, मैंने उसकी बात क्यों सुन ली, इसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, उसने मुझे समझाने की कोशिश क्यों नहीं की, ये सब मैंने क्या कर दिया। तो ऐसे सवाल होंगे इनके दिमाग में, ठीक है। एंड ये कहीं ना कहीं उन सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे, एंड जब इनको बिल्कुल क्लियरिटी मिल जाएगी देन फिर ये कोई एक्शन लेंगे, ठीक है। तो ये नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स थोड़े से हैवी एनर्जी रहने वाली है, सोचने समझने वाली, कुछ चीज़ें सामने आएंगी, कुछ ये अपनी इंट्यूशन को फॉलो करेंगे। एक टाइम तो ऐसा आएगा जब इनको कुछ भी समझ में नहीं आएगा कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ, देन ये अपने इंट्यूशन की सुनेंगे और फिर उसके बाद में ही हो सकता है कि इन चौबीस घंटों के बाद ही कोई एक्शन ले, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पर कुछ दिख रहा है। लेट्स सी आपके लिए गाइडेंस देख लेते हैं, आपके लिए क्या गाइडेंस होगी, यहाँ से देखेंगे हम। Caring connection with the patience, okay. तो यहाँ पर जो सीधा सीधा आपको कहा जा रहा है, यहाँ पर है man holding a coin, sorry woman holding a coin. So आपने ना अपने करियर के ऊपर फोकस करना है, आपको ये कहा जा रहा है करियर के ऊपर फोकस करना है। और क्यों ज़्यादातर करियर के ऊपर फोकस करना है, क्योंकि आ, आपको यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो भी जिस भी कनेक्शन में हो, जिसके बारे में आप सोच रहे हो, बहुत बेहतरीन कनेक्शन है, बट RECONCILIATION के लिए या फिर उसमें और भी अच्छी चीज़ें देखने के लिए, ताकि वो कनेक्शन फिर से अच्छा बन सके, उसके लिए आपको पेशेंस की ज़रूरत पड़ेगी, थोड़े से और पेशेंस की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि मैंने बोला ना कि ट्वेंटी फोर आवर्स में तो कोई एक्शन नहीं है, बट उसके बाद में मुझे लगता है कि कोई एक्शन ले लेंगे आई थिंक, ठीक है, बट उसमें थोड़ा टाइम लग सकता है। तब तक आपको पेशेंस बना के, के रखना है और पॉजिटिव सोचना है, और आप कुछ भी नेगेटिव ना सोचो और ओवर थिंक ना करो। इसलिए आपको कहा जा रहा है कि अपने करियर पे फोकस कीजिएगा, ठीक है। इन नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में अपने काम के ऊपर ध्यान दीजिएगा, ज़्यादा मत सोचिएगा अपने पार्टनर के बारे में, क्योंकि ज़्यादा सोचना भी ठीक नहीं रहेगा फिर, ठीक है। तो ज़्यादा मत सोचिएगा, अपने काम पर फोकस कीजिएगा, इस कनेक्शन के बारे में मत सोचो, ठीक है, अपने काम के बारे में सोचो, क्योंकि ज़्यादा सोचना भी कभी-कभी ठीक नहीं होता। ओके, सो यस, यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि आपको थोड़ा सा पेशेंस बना करके रखना है, सारी चीज़ें डेफिनेटली ठीक होंगी, बट उसके लिए थोड़ा सा और पेशेंस बना करके रखें। Okay, so thank you so much guys, ये थी आप लोगों के लिए एक छोटी सी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट की हो, आई होप आपको पसंद आई हो। अगर आपसे रेजोनेट की है तो मुझे बताइएगा ज़रूर, पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.